हेलो दोस्तो आज की इस वडियों बत करने वाले हैं पैम 4803 एम्प्लिफायर बोर्ड के बारे में तो दोस्तो इस बोर्ड में अधिकतर प्रोलम आती है या खराब हो जाता है तो दोस्तो इसका सॉल्यूशन में लेकर आ गया हूँ और दोस्तो इस एम्प्लिफायर बोर्ड में साउंड भी क्वाल्टी बिगडने लगती है तो इसका भी मैं सॉल्यूशन लेकर आ गया हूँ तो याई बेटन पर इसकी वीडियो की वीडियो देख सकते हैं आप और मैंने यह वाला बोर्ड और लाइन से खरीदे हैं अगर आप भी खरेंदना चाहता है तो इसका लिंक में डिस्क्रेसर में डाल दूंगा मापर जाकर आ दोस्तों यह एम्पली फाइर बॉर्ड अधीतर खराब होने के वजहे से में बता दे रहा हूं तो दोओ दोकर बजाएगा इस परकार से यागर फ्लस में नहीं देना है प्लस के प्लस में माइनिस के quantities में देना है दिदय कर शक्रांव अगर गलत हो गाँ तो आइसी सील वलगां हो जाएगी यह रिजिस्टेंस ऑगला कुछ भीट उड़व सकता है तो प्रोलों और सकती में अब बात करें तो कि इंपुट की तो इसमें आप Bluetooth कार्ड लगा सकते हैं तो मेरे पास यह Bluetooth कार्ड है इसको मैंने offline market से खरीदा है देखिएगा दोस्तों यह कितनी छोटी साइज का PCV बॉर्ड में Bluetooth कार्ड दोस्तों इसके कनेक्सिन इजी तरिके से लगा सकते हैं देखिए किस परकार से इसके पीचे लिखा का रहा है इस परकार से आपको लगा लगना है और दोस्तों आप से निवे दिन यही है कि अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन के प्रेस करें ताकि हमारे वीडियो जुर्ए लाइकरियो अगर आप इस परकार की बेटरी ऊच करोगे पेम 14-03 में तो दोस्तों बेसक्वाइक पॉल्टिक आपि अच्छी होज़ों परेडाशारियोगा तक होएगी तो मैं अगदित्तर इस पिगर बनाने में ये सी सेल का यूज करता हूं यो कि 18650 बेटरी है ये ओफ लैंड मार्केट्स ते इसली मिल जाती है असी रिफे में दोस्तों कि अब अब